हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले ipl 2022 के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Kolkata Knight Riders versus Sunrisers Hyderabad, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच शाम को 7:30 पीएम को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई। एक इंटरेस्टिंग मैच है, दोनों टीम्स का अगर देखो तो कोलकाता नाइट राइडर्स बेटर लग रही है, सनराइजर्स हैदराबाद भी पिछले दो मैचेस जीत चुकी है, तो कहीं ना कहीं एक अच्छा बैटल आपको देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों आपको करना है कि आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है, because वहीं पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते हैं, Final Updates वहीं पे मिलते हैं और बहुत बार ऐसे अपडेट्स मिल जाते हैं जो पूरा गेम चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो ज़रूर ज्वाइन हो जाना, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। दोस्तों बात करेंगे पिच रिपोर्ट के बारे में, तो यहाँ पे अगर देखोगे तो करीबन हो चुके हैं पाँच मैचेस ब्रेबोर्न स्टेडियम में और रन बने हैं, ठीक है। यहाँ पे 177, 179, 210, 211 तो दोनों मैचेस में चेस हुआ। फिर पंजाब ने 180 बनाया तो यहाँ पे सीएसके ऑल आउट हो गई। फिर पंजाब ने 189 बनाया तो गुजरात टाइटंस ने चेस कर लिया। फिर डीसी ने 215 बनाए थे लास्ट मैच में यहाँ पे, तो केकेआर 171 बना पाई थी। तो ओवरऑल अगर देखोगे तो यहाँ पे रन बने हैं, ठीक है, और एक अच्छी बैटिंग विकेट देखने को मिली है। यही कुछ आपको इस मैच में भी मोस्ट लाइकली देखने को मिल जाएगा। दोस्तों बात करेंगे एसआरएच की, चार में से अगर देखोगे दो मैचेस ये लोग जीते हैं, दो मैचेस ये लोग हारे हैं और कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है पिछले दोनों मैचेस में। क्या चेंजेस होंगे? I don't think कोई चेंज होगा। देखो वॉशिंगटन सुंदर बाहर जाएंगे, हाँ ये चेंज होगा, माफ़ करना, पिछले मैच में वॉशिंगटन सुंदर थे ऑब्वियसली, बट सुंदर को इंजरी हुई है तो कुछ मैचेस वो मिस करेंगे, एक वीक एटलीस्ट मिस करेंगे। तो उनके जगह पे या तो श्रेयस गोपाल आ जाएंगे जिनका नाम मैंने लिखा है, right arm leg break spinner, या तो फिर इनके पास एक जगदीशन सुचित करके एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर, या तो फिर एक्स्ट्रा पेसर खिला सकते कार्तिक त्यागी को। तो ये देखने लायक बनेगा कि टीम क्या चेंजेस करेगी वॉशिंगटन सुंदर के जगह पे। क्या उमरान मलिक को फिर से बैक किया जाएगा? मुझे लगता है बैक किया जाएगा पिछले मैच के बाद, या तो फिर कार्तिक त्यागी शायद से आ जाए, बट इंटरेस्टिंग रहेगा, ठीक है। अब अभिषेक शर्मा पिछले दोनों मैचेस में रन बनाए 75, 42, पहले दो मैचेस में रन नहीं बने थे। केन विलियमसन 57 की अच्छी पारी थी पिछले मैच में, मैन ऑफ the match भी रहे थे। राहुल त्रिपाठी ये भी कंसिस्टेंट रहे 44, 39, 17। निकोलस पूरन अच्छा फॉर्म दिखाया अब तक, 34, 24 बॉल, 34 not out into 18 ball, तो अच्छे लगे हैं, ठीक है। एडम मार्करम देखो फर्स्ट मैच में रन बने थे, अगले दो मैचेस में ज़्यादा रन नहीं बने हैं, बट स्टिल नंबर पाँच पे आते, क्वालिटी प्लेयर है। सुंदर अवेलेबल नहीं है, Bhuvneshwar Kumar can bat little bit, ठीक है। अब बेंच पे रोमारियो शेपर्ड है, अब्दुल समद, ये स्टार्टिंग के दो मैचेस खेले थे, उसके बाद इनको खेलने का मौका नहीं मिला। हो सकता है आपको रोमारियो शेपर्ड खेलते हुए दिख जाए मार्को यानसेन के जगह पे। बॉलिंग में भुवनेश्वर कुमार चार मैच में तीन विकेट्स निकाल चुके हैं। माफ करना, यहाँ पे दो विकेट्स रहना चाहिए, मैंने गलती से एक विकेट लिखा, यहाँ पे दो विकेट होने चाहिए because उन्होंने दो विकेट पिछले मैच में निकाले थे, ठीक है। पावर प्ले में एक विकेट मिला था और डेथ में एक विकेट मिला था, और कहीं ना कहीं ना स्लो बॉल्स का यूज इन्होंने डेथ ओवर्स में किया था तो विकेट्स मिल रही थी, तो ये फिर से हो सकता है, याद रखना ये बात। मार्को यानसेन दो मैच में इन्होंने दो विकेट्स निकाली है, बॉलिंग अच्छी देखने को मिली है। उमरान मलिक की बात करें तो पहले मैच में दो विकेट थे, अगले दो मैचेस में विकेट नहीं मिली, पिछले मैच में एक विकेट मिला, बट कहीं ना कहीं ना रन बहुत दे रहे, तो ये इशू इनके साथ रहा है। टी नटराजन हर मैच में दो दो विकेट्स निकाली है, चार मैच में आठ विकेट्स निकाल चुके हैं।
सुंदर अवेलेबल नहीं है। अभिषेक शर्मा, ये गलती से मैंने हैशटैग लिखना चाहिए, पार्ट टाइम बॉलर है। मार्करम भी पार्ट टाइम बॉलर है। एक एक और आपको लेफ्ट हैंड बैटर्स के सामने बॉलिंग करते हुए दिखते हैं। रोमारियो शेपर्ड पहले दो मैचेस खेले थे, तीन विकेट्स निकाले थे, रन दिए थे, तो इनको ड्रॉप किया था। मार्को यानसेन को खिलाया, दो मैचेस में अच्छी बॉलिंग करी है मार्को यानसेन ने। बट अभी सीन क्या है ना, वॉशिंगटन सुंदर नहीं है, तो जो बैटिंग ऑप्शन है वो कम हुआ है, सेवन्थ बैटिंग ऑप्शन है वो कम हुआ है। तो टीम क्या कर सकती है, मार्को यानसेन को ड्रॉप करके रोमारियो शेपर्ड को खिला सकती है फॉर दैट बैटिंग ऑप्शन, याद रखना ये बात, ठीक है। और अब्दुल समद, ये अभी आई थिंक स्टार्टिंग के दो मैचेस खेले, उसके बाद इनको चांस नहीं मिला है। थोड़ी बहुत बॉलिंग करते बट मोस्टली आपको बैटिंग से पॉइंट देते हैं। तो दोस्तों अगर देख सकते हो इनके ये पांच टॉप बैटर्स है। उसके बाद शशांक सिंह पिछले दोनों मैचेस में खेले बट बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है, सिक्स बैटिंग ऑप्शन। फिर सेवन बैटिंग ऑप्शन वॉशिंगटन सुंदर हुआ करते थे बट वो अभी अवेलेबल नहीं है। Marco Jansen can bat but I think still feel कि रोमारियो शेपर्ड को शायद से चांस मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं KKR की। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है। पिछले दोनों मैचेस में कोई चेंज इन्होंने किया नहीं है but there is a changes expected in this match. एक तो इन्होंने पांच मैचेस में देखोगे तो तीन मैचेस जीते, दो मैचेस हारे हैं। अब रहाणे बिल्कुल अच्छा नहीं कर पाए पिछले चार मैचेस में, तो रहाणे मुझे लगता है बाहर जा सकते हैं, सैम बिलिंग्स बाहर जा सकते हैं, बिलिंग्स की जगह पे शेल्डन जैक्सन आ सकते हैं और रहाणे की जगह पे आपको एरन फिंच खेलते हुए दिख सकते हैं। ये चेंज हो सकता है। फिंच को ऐड करने के लिए इनको बिलिंग्स को ड्रॉप करना ही पड़ेगा, तो ये भी इंटरेस्टिंग रहेगा। बाकी अगर चाहे टीम तो रसिक सलाम के जगह पे फिर से शिवम मावी को ट्राई कर सकती है, ठीक है। अब देखो इनके लिए पावर प्ले में रसिक सलाम, उमेश यादव ने बॉलिंग करी पिछले दो मैचेस में। डेथ में पैट कमिंस और एंड्रे रसल बॉलिंग कर रहे हैं, बट पिछले मैच में एंड्रे रसल ने डेथ में बॉलिंग नहीं करी थी, डेथ में बॉलिंग करी थी उमेश यादव ने पिछले मैच में, जो मोस्टली ये करते नहीं, बट पिछले मैच में डेथ में बॉलिंग मिली थी। एक और अच्छा डाला था, एक और में बहुत रन दिए थे, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा स्टार्टिंग में कि अजिंक्य रहाणे पिछले चार मैचेस में रन नहीं बने हैं, पहले मैच में रन बने थे। हो सकता है टीम इनको ड्रॉप करके एरन फिंच को ट्राई करे। वेंकटेश अय्यर की बात कर, एक ही अच्छी पारी है फिफ्टी रन की, ठीक है। पिछले मैच में भी अच्छे लगे थे बट ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया। I still feel कि इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। श्रेयस अय्यर की बात करें तो एक फिफ्टी फोर की अच्छी पारी आई थी इनकी पिछले मैच में, बाकी चार मैचेस में स्टार्ट मिल रहा था, कन्वर्ट नहीं कर पाए, पिछले मैच में कन्वर्ट किया था। नीतीश राणा की बात करें तो अब तक उतना अच्छा ipl नहीं रहा है, अच्छे टच में दिखे बट ज़्यादा कुछ कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं। सेम फॉर सैम बिलिंग्स, हर मैच में स्टार्ट मिला है twenty five fourteen, twenty four seventeen, fifteen, but वही है कि बड़ी पारी नहीं आई। वैसे बैटिंग ऑर्डर नीचे बट बैटिंग अच्छी खासी इनको मिल रही है, बस वो कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। रसल की बात करें तो एक सेवेंटी की बढ़िया पारी खेल चुके हैं पांच मैचेस में, ठीक है, तो इनका परफॉर्मेंस वैसे ठीक रहा है। पैट कमिंस की इनिंग आपको पता ही होगी मुंबई के सामने फिफ्टी सिक्स इन फोर्टीन बॉल, तो ये बैटिंग अच्छी करते हैं। Sunil Narine can bat, Umesh Yadav can bat, Varun Chakravarthy ने भी एक मैच में दस रन बनाए थे, ठीक है। अब बेंच पे शेल्डन जैक्सन ने पहले दो मैचेस में खेलने का मौका मिला था, बट हो सकता है इस मैच में आपको खेलते हुए दिख भी जाए सैम बिलिंग्स के जगह पे, याद रखना। अब बॉलिंग में उमेश यादव इनके लिए ये गेम चेंजर रहे, with new ball consistently with new ball wickets निकाली, पांच मैच में दस विकेट्स ही अब तक निकाल चुके हैं। रसिक सलाम खेले जरूर है पिछले दो मैचेस में सिर्फ चार ओवर बॉलिंग करी बट कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए, आउट स्विंग इन स्विंग दोनों करते बट ज़्यादा इनको हेल्प नहीं मिला है, तो हो सकता है टीम इनको ड्रॉप करके शिवम मावी को खिलाए। पैट कमिंस की बात करें तो पहले मैच में भी इन्होंने 49 दिए थे बट दो विकेट्स निकाली थी। अगले मैच में इन्होंने बॉल के साथ बॉल के साथ अपनी 50 कंप्लीट करी थी, कोई विकेट नहीं मिला था। दोनों मैचेस में अच्छे खासे रन पड़े हैं पैट कमिंस को, याद रखना। बट डेथ में डालते हैं तो भाई साहब इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, प्लस बैटिंग अच्छी कर लेते हैं। वरुण चक्रवर्ती पाँच मैच में इनके नाम पे चार ही विकेट्स है, तो देखो बॉलिंग अच्छी रही है बट विकेट ना ज़्यादा मिली नहीं है। सेम फॉर सुनील नारायण, पाँच मैच में इनके नाम पे चार ही विकेट्स है। पिछले मैच में इनको दो विकेट्स मिल गई थी, वरना इनको पहले चार मैचेस में तो सिर्फ दो ही विकेट्स थी। बट बॉलिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करी है। मोस्ट ऑफ बैटर्स क्या करते हैं, मोस्ट ऑफ Teams क्या करती है, इनको सिंगल डबल से निकालने की कोशिश करती है। पिछले मैच में बड़े शॉट्स की कोशिश हुई तो ये दो विकेट ले गए, वरना इनको ज़्यादा विकेट्स मिल नहीं रही है। रसल की बात करें तो पिछले मैच में इन्होंने मिडल ओवर्स में दो ओवर डाले थे, ठीक है, मिडल ओवर्स में डाले थे, डेथ में नहीं डाले थे, वरना ये डेथ में मोस्टली बॉलिंग करते हैं और एक विकेट इनको मिल गया था। ओवरऑल अब तक तीन विकेट्स निकाल चुके हैं पाँच मैचेस में। वेंकटेश अय्यर ने भी पाँच मैच में सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी है। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है के के आर की ओर से। एक तो वेंकटेश अय्यर को as a allrounder team India देख रही है, तो अगर इंडिया टीम इंडिया ऑलराउंडर देख रही है तो फिर एटलीस्ट ipl में इनको रेगुलरली बॉलिंग करनी पड़ेगी। एक एक दो ओवर, एक एक दो दो ओवर तो हर मैच में डालने पड़ेंगे, बट पाँच मैचेस में सिर्फ दो ओवर्स इनको बॉलिंग मिली है, ठीक है। टीम साउथी ने अच्छा किया जरूर था, बट अभी ओवरसीज़ का इशू है तो नहीं खेल पा रहे हैं। शिवम मावी का स्टार्ट उतना अच्छा रहा नहीं इस ipl का, बट हो सकता है आपको इस मैच में रसिक सलाम की जगह पे दिख जाए। तो दोस्तों गिव का क्वेश्चन देख लेते हैं। तो गिव का क्वेश्चन वही हमारा कॉमन क्वेश्चन है कि इस मैच में सबसे ज़्यादा पॉइंट्स कौन सा प्लेयर देगा, आपको यही प्रेडिक्ट करना होगा कमेंट सेक्शन में। तो कमेंट सेक्शन में जाके आपको fantasy 11 circle हैशटैग, ठीक है, hashtag S R H versus K K R, फिर जो भी प्लेयर आपको लग रहा है उसका नाम लिख दो। मैंने एग्जांपल के लिए श्रेयस अय्यर का नाम लिखा है, जितने भी पॉइंट्स वो दे सकता है उस मैच में वो आपको मेंशन कर देना है। और उसी कमेंट सेक्शन में आपको एक्सचेंज 22 का फैंटेसी नेम भी ऐड कर देना है। अगर आपके पास एक्सचेंज 22 नहीं है तो आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगी, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। One of the best application, एक बार डाउनलोड कर लो, फैंटेसी नेम ऐड कर लो। और अगर आप सही प्रेडिक्ट कर जाते हो तो जो भी गिव अवे अमाउंट रहेगा वो आपके एक्सचेंज 22 के वॉलेट में ही ऐड किया जाएगा, तो बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, वीडियो को शेयर कर दो। दोस्तों बात करते हैं हेड टू हेड स्टैट्स की। तो अगर देखोगे तो दोनों Teams के बीच में करीबन 21 मैचेस हुए। के के आर ने 14 मैचेस जीते, SRH ने सेवेंटी सेवन मैचेस जीते, ठीक है। अब के के आर की ओर से अगर देखोगे तो रहाणे का 26 का एवरेज रहता है SRH के सामने, श्रेयस अय्यर का 34 का एवरेज अच्छा है, राणा का 31 का एवरेज है, फिंच का 25 का एवरेज है, रसल का 13 का एवरेज है। सैम बिलिंग्स की बात करें उतना अच्छा किया नहीं, वेंकटेश अय्यर ने सिर्फ एक ही मैच खेला हुआ है, ठीक है। अब विकेट्स में आपको उमेश यादव मिलते हैं, बारह विकेट्स इनके SRH के सामने है, नारायण के दस विकेट्स है, अठारह मैचेस में सिर्फ दस विकेट्स। उसका रीज़न पता है क्या था? David Warner. Because David Warner के head to head stat Sunil Narine के सामने इतने भयंकर, इतने इंप्रेसिव है कि सुनील नारायण को SRH के सामने ज़्यादा सक्सेस मिला नहीं है। रसल को आठ विकेट्स, साउथी को आठ विकेट्स है, मावी को चार विकेट्स है, चक्रवर्ती को चार में चार है, कमिंस को चार में तीन विकेट्स है।
अब एस आर एच की ओर से आपको विलियमसन मिलते हैं, ट्वेंटी एट का एवरेज इनका के के आर के सामने है। राहुल त्रिपाठी का थर्टी थ्री का एवरेज छः मैचेस में, लास्ट ईयर तक तो ऑब्वियसली ये के के आर के लिए ही खेल रहे थे। पूरन का ट्वेंटी फोर का ही एवरेज है, तो ये कंसर्न रहेगा। मार्करम ने अठारह बनाए एक मैच में, अभिषेक शर्मा ने दो मैचेस में आठ बनाए हैं। मोस्ट विकेट्स में आपको भुवनेश्वर कुमार मिलते हैं, twenty three matches twenty eight wickets, ठीक है, इंटरेस्टिंग रहेगा ये। श्रेयस गोपाल को पाँच विकेट से, नटराजन को चार विकेट से, जगदीशन सुचित को दो मैच में एक विकेट है, मार्को यानसेन को एक मैच में जीरो विकेट है। अब दोस्तों प्लेयर बैटर्स देख लेते हैं, तो के के आर के बैटर्स वर्सेस एस आर एच के बॉलर्स। तो अजिंक्य रहाणे भुवनेश्वर कुमार ने छः बार आउट किया हुआ है, छः बार, ये इंटरेस्टिंग रहेगा। नटराजन प्लस श्रेयस गोपाल दोनों ने एक एक बार आउट किया हुआ है। वेंकटेश अय्यर को भुवनेश्वर कुमार ने आउट नहीं और बाकियों को फेस नहीं किया है वेंकटेश अय्यर ने। श्रेयस अय्यर भुवनेश्वर कुमार तीन बार आउट कर चुकी है, ये भी इंटरेस्टिंग रहेगा। श्रेयस गोपाल कार्तिक त्यागी दोनों को एक एक बार, दोनों ने एक बार आउट किया श्रेयस अय्यर को। नीतीश राणा भुवनेश्वर कुमार दो बार आउट कर चुके हैं, टी नटराजन एक बार आउट कर चुके हैं, गोपाल एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। तो अब तक भुवनेश्वर कुमार आपको दिखे हैं। रसल को भी भुवनेश्वर कुमार ने दो बार आउट किया, बट नाइनटीन बॉल में फोर्टी फोर रन भी दिए हैं, ठीक है। नटराजन एक बार आउट कर चुके हैं, कार्तिक त्यागी भी एक बार आउट कर चुके हैं। सैम बिलिंग्स श्रेयस गोपाल एक बार आउट कर चुके हैं सैम बिलिंग्स को। एरन फिंच भुवनेश्वर कुमार ने तीन बार आउट किया। तो रहाणे खेलते हैं फिर एरन फिंच खेलते हैं, जो भी खेलेगा भुवी ने दोनों को परेशान करके रखा हुआ। इवन श्रेयस गोपाल दो बार आउट कर चुके हैं, नटराजन ने अब तक आउट नहीं किया है। अब दोस्तों बात करते हैं एसआरएच के बैटर्स वर्सेस केकेआर के बॉलर्स। तो केन विलियमसन, उमेश यादव एक बार आउट कर चुके हैं बट सिक्सटी नाइन रन देके, बट बाकी किसी ने आउट नहीं किया। इवन नारायण ने आउट नहीं किया बट फोर्टी सेवन बॉल में सिर्फ थर्टी एट रन दिए, ठीक है। अभिषेक शर्मा की बात कर लेते हैं तो इनको भी किसी ने आउट नहीं किया है। राहुल त्रिपाठी को रसल एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। नारायण के सामने अच्छी बैटिंग करी राहुल त्रिपाठी, थर्टी थ्री बॉल में फिफ्टी थ्री रन बनाए हैं। निकोलस पूरन, एंड्रे रसल ने पांच बार निकोलस पूरन को आउट करके रखा हुआ है, पांच बार। वरुण चक्रवर्ती दो बार आउट कर चुके हैं। नारायण ने एक बार आउट किया हुआ है, एटी टू बॉल में वन जीरो एट रन देखिए। ये जो आपको एक इनका जो इंसिडेंट याद ही होगा, Nicholas Pooran versus Sunil Narine वाला, सुपर ओवर वाला, सी पी एल में, कैरेबियन प्रीमियर लीग में कुछ सालों पहले एक सुपर ओवर हुआ था। निकोलस पूरन बैटिंग कर रहे थे, सुनील नारायण बॉलिंग कर रहे थे और छः के छः बॉल डॉट्स डाले थे सुनील नारायण ने निकोलस पूरन को, पूरा ओवर मेडन डाला था सुपर ओवर में, याद रखना, ठीक है। वो बहुत अच्छा वीडियो है, आप देख सकते हो, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। मार्करम की बात करें तो मार्करम को भी सुनील नारायण एक बार आउट कर चुके, एंड्रे रसल एक बार आउट कर चुके, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे बहुत इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटर्स नहीं मिले मुझे, बट ऊपर वाले जो थे ना वो बहुत इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटर्स थे ये, जिनके आप लोग फोकस कर सकते हो, स्पेशली भुवनेश्वर कुमार पे, वो आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। विकेट के सेक्शन में आपको मिलते हैं निकोलस पूरन, सैम बिलिंग्स, ठीक है। अब हो सकता है कि आपको सैम बिलिंग्स की जगह पर शेल्डन जैक्सन इस मैच में खेलते हुए दिख जाए। अब निकोलस पूरन को लेना जरूर चाहता हूँ बट मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है तो मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ, मुझे सैम बिलिंग्स के साथ ही जाना पड़ने वाला है। अभी के लिए दोनों को नहीं लेंगे बट मुझे बिलिंग्स को ही लेना पड़ेगा ड्यू टू क्रेडिट इश्यूज, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में, अय्यर को ले रहा हूँ, केन विलियमसन को ले रहा हूँ, राहुल त्रिपाठी को ले रहा हूँ, ये तीन प्लेयर्स मैं लेके चल रहा हूँ। बिकॉज देखो अय्यर तो ऑब्वियस है मिडल ओवर्स में रन बनाएंगे, वैसे भी मिडल ओवर्स में एसआरएच के बाद ऐसा कोई बहुत अच्छा बॉलिंग ऑप्शन अवेलेबल नहीं है जो श्रेयस अय्यर को परेशान करे।
उमरान मलिक से मैं थोड़ा डर रहा हूँ बिकॉज उमरान मलिक के पास पेस है, बाउंसर डालते हैं तो श्रेयस अय्यर को परेशान कर सकते हैं पेस से, यही मुझे डर है। बाकी तो कोई वैसा बॉलिंग ऑप्शन है नहीं मिडल ओवर्स में, ठीक है। केन विलियमसन को ले लेते हैं, केन विलियमसन को आप ड्रॉप करने का सोच सकते हो बिकॉज उतने बढ़िया नहीं लगे, जरूर पिछले मैच में रन बने थे बट उतने सॉलिड नहीं लगे। सामने सुनील नारायण रहेंगे, वरुण चक्रवर्ती रहेंगे जो परेशान करेंगे जरूर केन विलियमसन को, तो विलियमसन को ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है। राहुल त्रिपाठी को ले रहा हूँ, ये भी थोड़ा सा हो सकता है कि आपको जल्दी विकेट देते हुए दिख जाए। मार्करम थोड़ा नीचे ही बैटिंग करते हैं, सुनील नारायण के सामने ये भी स्ट्रगल करेंगे। नीतीश राणा की बैटिंग और ऊपर नीचे होती रहती है बट मोस्टली नंबर चार पे ही आएंगे, तो ये भी आपके लिए गेम चेंजर पिक बन सकते हैं। अगर पहले बैटिंग है कोलकाता की, इनको ले सकते हो, एक सॉलिड पारी इस मैच में आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। रहाणे का कुछ बोल नहीं सकते, हो सकता है इस मैच में ड्रॉप हो जाए, एरन फिंच उनको रिप्लेस कर सकती है, ये बात याद रखना। पिछले मैच में फिफ्टी मार के आए थे पाकिस्तान के सामने, और कोई मुझे यहाँ पे खेलता हुआ नहीं दिख रहा। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, एंड्रे रसल, पैट कमिंस, ये दोनों को मैं डेफिनेटली पिक करके चलूँगा। उसका बाद अभिषेक शर्मा है, ले सकते हो, पिछले दोनों मैचेस में कंसिस्टेंटली रन बनाए। वॉशिंगटन सुंदर अवेलेबल नहीं है, मैं वेंकटेश अय्यर को ले रहा हूँ। बहुत सिंपल सा रीजन है, जब चलते हैं लंबा चलते हैं और कंसिस्टेंट रहते जरूर है। जरूर इस ipl में अब तक रन नहीं बने हैं बट I still feel कि इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे इस मैच में, तो मैं वेंकटेश अय्यर को प्रेफर करूंगा। रोमारियो शेपर्ड आ जाते हैं तो इनको हम लोग जरूर प्रेफर करेंगे एसआरएच की ओर से, और कोई यहाँ पे मुझे खेलता हुआ नहीं दिख रहा। आप चाहो सेफ ऑप्शन अभिषेक शर्मा को ले सकते हो। चलते बॉलिंग सेक्शन में, नटराजन, उमेश यादव दोनों मेरे लिए इंपॉर्टेंट चॉइसेस रहेंगे, मैं दोनों को जरूर प्रेफर करके चलूंगा। उसके बाद मैं भुवनेश्वर कुमार का भी सोच रहा हूँ, अगर एसआरएच की पहले बॉलिंग है तो मैं भुवनेश्वर कुमार को जरूर लूंगा, अगर एसआरएच की सेकंड बॉलिंग है तो फिर हो सकता है मैं भुवनेश्वर कुमार को ना लूँ, या तो मैं टी नटराजन को ड्रॉप कर दूँ, ये मैं सोच सकता हूँ। बिकॉज टी नटराजन को जैसे ही ड्रॉप करोगे थोड़े से क्रेडिट के इशू आपके सॉल्व हो जाएंगे। अगर नटराजन सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगा, मतलब ये सारे सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगी तो शायद मैं नटराजन को नहीं लूंगा, ठीक है, ये बात याद रखना। But right now I am going with Natarajan. Narayan को लेना जरूर चाहता हूँ बट मेरे पास नारायण के लिए क्रेडिट थोड़ा सा कम पड़ रहा है। हाँ, अगर आप वेंकटेश अय्यर को ड्रॉप करके अभिषेक शर्मा ले लेते हो तो आपके क्रेडिट्स का प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, फिर आपको सुनील नारायण एक्चुअली मिल जाएंगे, तो आप ये भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है। But I am not going with Narayan right now, मुझे वेंकटेश अय्यर ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं तो मैं वेंकटेश अय्यर को जरूर प्रेफर करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार है, वरुण चक्रवर्ती, आप दोनों को एक साथ भी ले सकते हो, ठीक है, या फिर दोनों में से कोई एक भी ले सकते हो, आपकी मर्जी। भुवनेश्वर कुमार को मैं अभी तो ले ही के ही चल रहा हूँ, प्लस मैं वरुण चक्रवर्ती को भी ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये दो बॉलर्स तो मैंने ले ली ले ही लिए। अब इसके अलावा उमरान मलिक है, मिडिल ओवर्स में अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं, देख सकते हो, ट्राई कर सकते हो। मार्को यानसन को दो मैच में दो विकेट से, बट I still feel कि इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे इस मैच में, स्पेशली अगर यही खेल रहे हैं तो ये आपको बैटिंग भी देंगे नंबर सात पे, ठीक है, याद रखना। हो सकता है आपको शिवम मावी खेलते हुए दिख जाए रसिक सलाम के जगह पे, श्रेयस गोपाल आ सकते हैं इस मैच में, या फिर कार्तिक त्यागी आ सकते हैं, या फिर जगदीशन सुचित आ सकते हैं। कहाँ गए सुचित, हाँ, इन तीनों में से कोई ना कोई एक खेलता हुआ दिख जाएगा सुंदर के जगह पे, ये बात याद रखना, ठीक है। तो ये भी जो भी खेलेगा स्पेशली कार्तिक त्यागी, एक आपके लिए बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे जो आपका क्रेडिट भी मैनेज कर देंगे। तो आप भुवी को ड्रॉप करके सीधा सीधा कार्तिक त्यागी को भी प्रेफर कर सकते हो, ठीक है, ये बात याद रखना। बट राइट नाउ यही हम बॉलिंग सेक्शन में चार बॉलर्स को लेंगे।
अब हमें और एक प्लेयर पिक करना है विकेट कीपर सेक्शन में, तो हमारे पास सैम बिलिंग्स ही बचते हैं। देखो मैंने ऑलरेडी स्टार्टिंग में बोला था कि मेरे पास क्रेडिट्स नहीं बचेंगे, एक क्रेडिट कम पड़ रहा है। अब अगर आपको निकोलस पूरन चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे विलियमसन को ड्रॉप कर सकते हो। जैसे विलियमसन को ड्रॉप करोगे टेन क्रेडिट वाला प्लेयर आप ड्रॉप कर रहे हो, फिर आप मार्करम को ले सकते हो यहाँ पे, ठीक है। अगर मार्करम को ले लेते हो आपके पास 1.5 क्रेडिट बचेंगे। आप बिलिंग्स को ड्रॉप करके निकोलस पूरन को ले लो, यहाँ पे मार्करम को ड्रॉप करके नीतीश राणा ले सकते हो, ये भी आप कर सकते हो, बिकॉज नीतीश राणा मुझे लगता है बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। मैडम मार्करम के जगह पे आधा क्रेडिट आपके पास अभी भी बचा हुआ है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप करके सुनील नारायण भी ले सकते हो और ये आपकी टीम बन सकती है, ठीक है। और ये टीम थोड़ी सी बेटर भी लगती है। अगर केन विलियमसन का दिन अच्छा नहीं रहा, केन विलियमसन अगर जल्दी निपट लेते ना, तो ये टीम एक्चुअली अच्छा कर भी सकती है। इस टीम में हम लोगों ने दो प्लेयर्स को मिस किया है, एक तो हम लोगों ने मिस किया केन विलियमसन को, ठीक है, वो तो हम लोगों ने उस हिसाब से इनको छोड़ा भी है, और एक ही अभिषेक शर्मा जो ओपन करते पिछले दोनों मैचेस में रन बने। अगर अभिषेक शर्मा आउट हो जाते तो वो हमारे लिए प्लस पॉइंट बन जाएगा, विलियमसन जल्दी निकल लेते तो ये भी प्लस पॉइंट बन जाएगा। बाकी तो हम लोगों ने कवर किया है, तो ये टीम फिर उस सिचुएशन में बहुत अच्छा कर सकती है। अगर विलियमसन अभिषेक शर्मा दोनों जल्दी निपट लेते हैं तो ये टीम अच्छा करेगी, वरना जो मैंने पहले आपको टीम दी थी निकल केन विलियमसन वाली, आप उसके साथ भी जा सकते हो। सिंपल आपको क्या, क्या करना है, पूरन को ड्रॉप करके सैम बिलिंग्स ले लो, नीतीश राणा को ड्रॉप करके आप लोग यहाँ पे केन विलियमसन ले लोगे, और आपको फिर नारायण को ड्रॉप करके वरुण चक्रवर्ती लेना पड़ेगा। फिर आपको ये तीन चेंजेस करने पड़ेंगे तो आपकी वो सेफ टीम बन जाएगी, ठीक है। अब ये आप उस हिसाब से भी चल सकते हो। बस एक बात याद रखना, ये जो एस आर एच की टीम है ना, ये थोड़ा सा स्पिनर्स के सामने नारायण और वरुण चक्रवर्ती के सामने स्लो खेलेगी, उनको ज़्यादा विकेट देने की कोशिश नहीं करेगी, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। तो बस उस चक्कर में हो सकता है कि नारायण चक्रवर्ती दोनों को शायद से ज़्यादा विकेट्स ना मिले, राइट। तो ये भी आप सोच के चल सकते हो। तो नारायण को ड्रॉप करने का आप लोग सोच सकते हो, बट राइट now हमारी ये टीम बनती है। अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी, मैं कैप्टन से श्रेयस अय्यर को मेरी दे रहा हूँ, ठीक है। मैं अय्यर को मेरी कैप्टन से देख के चलूँगा। और वीसी का बहुत कंफ्यूजन है किसके साथ जाए। पैट कमिंस का आपको पता है हर मैच में बैटिंग नहीं मिलती, पिछले मैच में विकेट लेस गए थे। रसल का भी वही सीन है कि आ, कितने ओवर्स डालेंगे इसका पता नहीं, बैटिंग में क्या करेंगे इसका पता नहीं। सामने बहुत अच्छे क्वालिटी डेथ बॉलर्स रहेंगे, भुवनेश्वर कुमार, नटराजन, जो परेशान करेंगे रसल को, तो ये वाला भी सीन है। और और कोई बेटर वीसी ऑप्शन नहीं, नहीं अगर केन विलियमसन को ले रहे हो आप लोग तो विलियमसन को कर सकते हो, बट मैं उतना उनके साथ जाना चाहता नहीं हूँ वीसी के लिए, बिकॉज मुझे लगता है नारायण वरुण चक्रवर्ती परेशान करने वाले हैं उनको, ठीक है। तो अभी के लिए मैं अय्यर को कैप्टनसी, पैट कमिंस को वाइस कैप्टनसी दे के चलो, पूरे चार ओवर देते हैं, डेथ में देते हैं तो बनता भी, और बैटिंग मिल गई तो वहाँ पर भी आपको रन बना के दे सकते हैं। तो ये हो गए मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन, बट मैं स्टिल वीसी के साथ उतना सेटिस्फाइड नहीं हूँ। आप चाहो अपने हिसाब से वीसी चेंज कर सकते हो। वैसे भी के के आर के मैचेस हमेशा रिस्की होते हैं, वो लोग कुछ अलग ही खेलते हैं, मतलब अजीब है। जैसे पाकिस्तान को प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है, वैसे के के आर को प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। ये बैटिंग ऑर्डर चेंज करेंगे, सुनील नारायण को प्रमोट कर देंगे। डेथ ओवर में लास्ट टाइम इन्होंने उमेश यादव से बॉलिंग करवाई थी, रसल से बॉलिंग नहीं करवाई थी।
हो सकता है ये वो वैसा ही कुछ कर जाए, हो सकता है इस मैच में डेथ में सुनील नारायण आपको मिल जाए अलॉन्ग विद पैट कमिंस, तो ये रहेगा थोड़ा सा के के आर के साथ हमेशा इशू रहता है, तो इनके मैचेस हमेशा फिफ्टी फिफ्टी रहते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से इन्वेस्टमेंट आप लोग रखोगे के के आर के मैचेस में, ठीक है, ये बात याद रखना। Final Updates आपको Telegram Channel पे मिलेंगे शाम को सात बजे। कुछ चेंजेस जो भी एस आर एच करेगी, वॉशिंगटन सुंदर के जगह पे कौन सा प्लेयर आ रहा है वो भी इंपॉर्टेंट बनेगा। कार्तिक त्यागी आएगा तो मैं भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप करके कार्तिक त्यागी ले सकता हूँ। इवन अगर आयरन फिंच आते हैं तो उनके बारे में हम लोग सोच सकते हैं। तो हम लोग देखेंगे क्या चेंजेस होते हैं टीम में और उस हिसाब से फाइनल टीम बनेगी, और जो भी फाइनल टीम बनेगी आपको Telegram Channel पर अपडेट कर दी जाएगी, ठीक है। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर दो। अगर आप लोगों ने अब तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.